हांडी में बनाइए गाजर का हलवा एकदम नए तरीके से। हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे गाजर का हलवा। बहुत ही हमने अलग तरीके से बनाया है, ना आपको इसको घिसने की ज़रूरत है, बिना मेहनत के बनाए गाजर का हलवा। गाजर का हलवा घिसने में बहुत ही मेहनत लगता है, इसीलिए हमने सोचा आज बिना मेहनत का गाजर का हलवा खाया जाए। इसके लिए हमने ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा गाजर का हलवा बना है। ये हमने आधे किलो गाजर ले लिया है और इसे हमें छील लेना है। इस तरह से आप इसे छील लें। छीलने के बाद इसे धो लें। ये हमने सारे गाजर को छील लिया है। अब इसे हम धो देंगे। धोने के बाद इसमें हम पीछे से आगे से जो इस तरह से होते है उसका कट लगा देंगे हम और बीच में से दो दो टुकड़े कर देंगे। जब छोटा गाजर हो तो उसके टुकड़े ना करें, वो ऐसे ही गल जाएँगे। ये बड़ा गाजर है इसीलिए हमने इसके छोटे छोटे टुकड़े कर दिए हैं। और स्पेशल हमने इसमें हांडी में बनाया है गाजर का हलवा। आप एक बार हांडी में बना के देखें कितना अच्छा बनता है और एकदम अलग ही स्वाद का लगता है। इस तरह से हमने सारे गाजर को काट दिया। मिट्टी की हांडी ले ली है, ये देख रहे हैं मिट्टी की हांडी है। इसको हमने गैस चूल्हे पे रख दिया है। कभी भी हांडी में कुछ बनाएं तो इसको हाई फ्लेम पे ना, मीडियम फ्लेम पे या फिर एकदम कम पे बनाएं। और ये हमने घी डाल दिया है उसके अंदर। हांडी में बनाएंगे तो इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। सोन सो सोनी सोनी सी जैसे एक मिट्टी की खुशबू आती है उसी तरह आएगा। हमने इसमें घी डाल दिया है। अब हम इसमें गाजर को डाल देंगे। छोटे गाजर हो तो आप इसी तरह डाल दीजिए और बड़े गाजर हो तो उसे कट करके डालें। इस तरह से हमने सारे गाजर इसमें डाल दिए हैं। इसके बाद इसमें हम बहुत ही एक चुटकी इसमें हम नमक डाल देंगे। बहुत ही एक चुटकी डालिएगा ताकि हमें गाजर को गलाना है। अब इसे हम मिक्स कर देंगे और नमक का बिल्कुल पता नहीं चलेगा। आपको लग रहा होगा कि गाजर में नमक पता चलेगा, बिल्कुल नहीं पता चलेगा। और बहुत एक चुटकी ही नमक डालिएगा, इससे हमारे गाजर बहुत अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाएंगे। और इसे हमने मिक्स कर लिया है और इसे हमें एकदम मीडियम फ्लेम पे पाँच से दस दस मिनट तक इसको मीडियम फ्लेम पे ही रख के ढक देना है।
और ढकने के बाद इस तरह से आप देखेंगे कि गाजर जो था वो एकदम सॉफ्ट हो गया है। और इसे ही इसी तरह से हम मैश करेंगे। हम आपको एक गाजर दिखाएँगे जो गाजर हमारे अच्छे से पक गए हैं। देखिए, बहुत आसानी से कट जा रहा है। इससे पता चल जा रहा है कि गाजर हमारा अच्छे से हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे एक गिलास के दूध। एक गिलास के लगभग इसमें हमने दूध डाल दिया है। अब इसे भी हम दूध को पाँच से दस मिनट तक, पाँच मिनट के अंदर ही वो सारा गाजर अच्छे से इसको सोख लेगा दूध को। और इसे ही हम इस तरह से मैश भी करते रहेंगे ताकि जो गाजर है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। इसे भी हम ढक देंगे, एक से दो मिनट के लिए ढक देंगे। और इसको मीडियम फ्लेम पे ही रखें, नहीं तो दूध बाफ खा के गिर जाएगा या फिर ढक्कन आधा थोड़ा सा खोल के रखें। और इस तरह से देखिए दूध हमारा कम हो गया है और फिर इसे हम इसी से मैश करेंगे। घिसने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप इसी तरह से बनाइए, एकदम मार्केट के जैसे बनता है ये गाजर का हलवा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और ये देखिए हमने इलायची कूट के डाल दिया है। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। इससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहेगी। जो हम वीडियो बनाएँगे वो आपके पास तुरंत पहुँच जाएगी। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस तरह से हमने थोड़ा सा इसमें कलर डाल दिया है। आपको कलर डालना नहीं है नहीं है आपके पास तो आप स्किप कर सकते हैं। और इसे देखिए हम बीच बीच में एकदम मिक्स करते जा रहे हैं। और दूध देखिए गाजर, दूध पूरा ख़त्म हो गया है उसमें का। अब इसमें हम मिठास के अनुसार चीनी, आपको जितनी चीनी चाहिए उतनी आप गाजर को मीठा कर सकते हैं। अब इस गाजर ही हमारा हो गया है। अब हमने ये पेड़े ले रखे हैं। आपके पास पेड़ा है तो पेड़ा डाल लीजिए, खोआ है तो खोआ डालिए। और देखिए हमारे पास पेड़ा रखा हुआ था तो हमने पेड़ों को हाथों से तोड़ लिया है, उसको बारीक कर लिया है और उसमें हमने तीन चार पेड़े एक साथ डाल दिए हैं। पेड़ा डालने से गाजर का हलवा बहुत ही टेस्टी बनेगा, एकदम मार्केट के जैसे। ये देखिए हमारा गाजर का हलवा रेडी हो गया है। इसे हम एक बाउल में निकालेंगे। ये देखिए एकदम मार्केट के जैसा हलवा हमारा तैयार हो गया है।
अब हम सारे गाजर के हलवे को बाउल में डाल देंगे। इस तरह से हमने सारे गाजर के हलवे को बाउल में डाल दिया है। अब ऊपर से हमने थोड़े से पेड़े को बचा के रखा हुआ था, वो ऊपर से हम इसको डाल देंगे। ये हमने पेड़ा भी इसमें डाल दिया और इसकी सजाने के लिए। और इसमें हमने कुछ ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं, काजू, बादाम, पिस्ता, जो आपके पास हो वो, वो आप ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। इसे अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। और देखिए गाजर का हलवा बहुत ही टेस्टी बना है। इसको बनाइए और कमेंट करके बताइए कि आपकी हांडी में गाजर का हलवा कैसा लगा। धन्यवाद।